सब्सक्राइब कीजिए YouTube channel Kuchaman online classes और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप रीट की तैयारी कर रहे हो तो समय निकालकर एक बार ये वीडियो आप ज़रूर देख लें। दोस्तों अगर आप पहली बार रीट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो या पहले भी आपने रीट का एग्ज़ाम दे दिया है तो दोस्तों डरने की बात नहीं है। आपके सबसे बड़ी जो कन्फ्यूज़न की बात रहती है वो रहती है कि रीट की तैयारी तो कर रहे हैं लेकिन हम कौन सी किताबों से हैं जो रीट की तैयारी करें, सबसे बेस्ट रीट के लिए किताबें कौन सी है। तो दोस्तों इसी को लेकर संपूर्ण जानकारी की कौन सी किताबों से अगर आप अध्ययन करते हो तो आपके लिए रीट जो एग्जाम है वो लाभदायक रहेगा। दोस्तों इसी को लेकर संपूर्ण वीडियो में हम चर्चा करेंगे, अंत तक आप देखते रहें। और दोस्तों चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और अपने मित्रों के पास भी एक बार शेयर जरूर कर दें। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों सिलेबस को लेकर कि जो रीट का जो सिलेबस जारी किया गया है, सबसे बड़ी बात और सबसे मेन बात होती है सिलेबस पर। तो दोस्तों सिलेबस है वो आप सभी ने है जो देख लिया है। सिलेबस के अंदर 10 से 15 प्रतिशत पार्ट है वो नया जोड़ा गया है। कितना? 10 से 15 प्रतिशत, लगभग 90 प्रतिशत पार्ट है जो पुराना 2017 का सिलेबस था उसी पर पैटर्न पर आधारित है, जबकि 10 से 15 जो पार्ट है वो नया जोड़ा गया है। अभी आपके पास समय कितना है दोस्तों? पंचानवे से 100 दिन अभी आपके पास है दोस्तों। अब पंचानवे से 100 दिन के अंदर आपको 100 प्रतिशत सिलेबस है वो तैयार कैसे कर सकते हो इसी को लेकर, और इसके साथ में आप कौन सी गाइड से या कौन सी किताब से अगर पढ़ते हो तो आप सौ परसेंट सिलेबस, पंचानवे दिनों की बात नहीं कर रहा हूं मैं, आप 70 दिन के अंदर क्या कर सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो। तो चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपके पास मुख्य रूप से जो आपका सिलेबस है वो कितने भागों में बटा हुआ है, पांच भागों में बटा हुआ है। पांच भाग कौन कौन से हैं? पहला आपका भाग है वो है बाल विकास का, यानी शिक्षा मनोविज्ञान दोस्तों। दूसरा भाग है आपका वो है शिक्षण विधियों का। तीसरा भाग है वो है लैंग्वेज फेस्ट यानी भाषा फेस्ट का। चौथा भाग है वो है भाषा सेकंड का। और पांचवां भाग है वो है आपके विषय का, आपके लैंग्वेज का। इसी प्रकार फर्स्ट लेवल में भी यही सिस्टम रहेगा। वहाँ पे जो एक आ जाएगी पर्यावरण अध्ययन और एक गणित, वहाँ पे उन दोनों को आप जोड़ सकते हो विषय के अंदर। तो दोस्तों पांच भागों के अंदर आपके पास सिलेबस दिया गया है। इन पांचों भागों को आप कैसे पढ़ें कि आपका सिलेबस है कौन सी बुक से अगर आप इन्हें पढ़ें तो आपका जो सिलेबस है वो सत्तर दिन में कंप्लीट हो जाए और आपके पास बीस दिन है वो बच जाएंगे शेष एक बार रिवीजन करने के लिए। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे पढ़ें।
तो दोस्तों आपको क्या करनी है, जो पांच भाग है आपके, पांचों भागों को प्रतिदिन पढ़ना होगा। प्रतिदिन आपको पांचों भागों का एक एक टॉपिक है वो क्लियर करना होगा। अगर आप इसी प्रकार पांचों भागों का प्रतिदिन एक टॉपिक क्लियर करेंगे तो आप लगभग 60 से 70 दिन के अंदर, 60 से 70 दिन के अंदर आपका जो सिलेबस है उसको क्या कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे दोस्तों। क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई सा भी जो विषय है उसको उठा लो, उसके अंदर आपके लास्ट और लास्ट अगर टॉपिक दिए गए हैं तो वो टॉपिक दिए गए हैं 30 टॉपिक, 30 से 35 टॉपिक हो सकते हैं। इससे अधिक किसी भी आप जो भाग बताए मैंने पांच, इन भागों में आपको टॉपिक नहीं मिलेंगे। और मैं समय कितने दिन का दे रहा हूं आपको, 60 से 70 दिन का समय दे रहा हूं, जबकि टॉपिक कितने हैं हर भाग में, 30 टॉपिक आप मानकर चलो तो 30 दिन में भी हो सकता है। लेकिन एक टॉपिक को जो बड़ा टॉपिक है उसमें आप एक दिन की जगह 3 दिन भी लगा सकते हो। इस वजह से मैं बोल रहा हूं कि आपको 60 से 70 दिन के अंदर क्या करना है, प्रतिदिन एक टॉपिक को पढ़ के कंप्लीट करना है। दोस्तों किताबों की बात करते हैं, इससे पहले मैं एक बात और बता दूं, जो नए साथी पहली बार रीट एग्जाम में बैठ रहे हैं वो सबसे पहले जो प्रश्न पत्र आया हुआ है 2017 का, 2017 का उसकी एक बार रीडिंग जरूर मार ले, क्योंकि अगर उसकी वो रीडिंग मार लेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि रीट में जो पेपर है वो किस प्रकार का आता है। उससे जब वो तैयारी करने बैठेंगे तो उनका आत्मविश्वास बढ़ेगा दोस्तों। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि जो पुराने पेपर है उनको क्या नए साथी भी पढ़े क्या, तो हाँ ज़रूर, एक बार जो नए साथी भी है उनको ज़रूर पढ़ लें। अब बात कर लेते हैं बेस्ट बुकों की। तो सबसे पहले मैं बना देता हूं लेवल फर्स्ट के लिए, level first, level second, level second. तो दोस्तों सबसे बेस्ट, आपके पास गाइडें बहुत होगी, आपने गाइडें खरीद ली है, लेकिन दोस्तों आपने एक चीज़ देखी होगी कि जो विज्ञप्ति आई थी उसमें सिलेबस के नीचे साफ अक्षरों में लिखा हुआ था कि जो सिलेबस है उसकी कठिनाई का स्तर है वो लेवल फर्स्ट में कौन सी क्लास है, 10वीं क्लास तक हो सकता है और लेवल सेकंड के अंदर ट्वेल्थ क्लास तक हो सकता है। जो क्वेश्चन आएंगे सिलेबस आपका वही रहेगा जो आप पढ़ रहे हो, लेकिन जो क्वेश्चन आएंगे उनका स्तर है वो इतना हार्ड हो सकता है। तो दोस्तों सबसे बेस्ट आपको मैं बताता हूं, जो बोर्ड के द्वारा किताबें चल रही है, बोर्ड की जो किताबें चल रही है वो पढ़ें आप, सबसे बेस्ट रहेगी दोस्तों। और ये बोलता हूँ 99% जो क्वेश्चन होते हैं वो बोर्ड की किताबों से ही रीट एग्जाम में पूछे जाते हैं। उनमें कुछ घुमावदार क्वेश्चन होते हैं, होते हैं वो बोर्ड की किताबों में से ही, उनको थोड़ा सा घुमा दिया जाता है। अगर आप बोर्ड की किताबें पढ़ लेते हैं, कंप्लीट बोर्ड की किताबें, तो आपके जो क्वेश्चन है वो 150 के 150 क्वेश्चन है वो बोर्ड की किताबों के बाहर नहीं जाएंगे। अब बात करते हैं कि लेवल फर्स्ट की आप तैयारी कर रहे हैं, आप फर्स्ट लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो आप कौन-कौन सी किताबें पढ़ें। तो दोस्तों आप है जो क्लास 1 से लेकर 10 तक की जो क्लास 10 तक की जो बुक है बोर्ड की, वो किताबें एक बार आप ज़रूर पढ़ लें। हाँ, आप गाइड का यूज करें क्योंकि हार्ड क्वेश्चन है वो आपकी बोर्ड की किताबों में नहीं मिलेंगे, आप उनके लिए गाइड है वो यूज कर सकते हैं। लेकिन जो बोर्ड की किताबें हैं अगर वो पढ़ ली आपने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात करते हैं सेकंड लेवल की, तो सेकंड लेवल के लिए कक्षा एक से कक्षा बारह तक की किताबें पढ़नी ज़रूरी है दोस्तों, ये मैं बता देता हूँ। क्योंकि दोस्तों अगर आपको मैं ये बोल देता कि लेवल फर्स्ट के लिए आप कक्षा एक से पाँच तक की पढ़ लो, लेकिन दोस्तों विज्ञप्ति के अंदर सिलेबस दिया गया, उसके नीचे साफ शब्दों के अंदर ये लिखा हुआ है कि लेवल फर्स्ट के जो कठिनाई क्वेश्चनों के कठिन क्वेश्चनों का स्तर होगा वो क्लास दस तक का हो सकता है, और लेवल सेकंड है इसके जो कठिनाई का स्तर है क्वेश्चनों के कठिन होने का वो क्लास बारह तक हो सकता है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप क्लास एक की बुक से शुरू करो, ये नहीं कि वो तो मेरे को आती है, फिर भी पढ़ो उसको। क्लास एक से शुरू करो और क्लास बारह तक जो लेवल सेकंड वाले हैं वो हर एक बुक का एक बार रिवीजन कर ले, चाहे हिंदी हो, चाहे संस्कृत हो, चाहे आपके आप अगर साइंस से हो तो साइंस की बुक है, गणित की बुक है, फिर अगर आप सामाजिक से हो तो सामाजिक अध्ययन की बुक है। लेकिन एक जानकारी इसके साथ और दे दूं कि दोस्तों 2020-21 का जो पैटर्न आया है नया, इसके अंदर आपको सामाजिक अध्ययन की जो बुक है उसके अंदर परिवर्तन किया गया, नई बुक मिलेगी। इस बुक को जो भी साथी है लेवल सेकंड से सामाजिक अध्ययन का अध्ययन, सामाजिक अध्ययन से हैं लेवल सेकंड में, वो एक बार इस बुक को क्या कर ले, जरूर पढ़ ले दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, इसको एक बार आप जो सामान्य ज्ञान की बुक है इसको एक बार पढ़ लेंगे तो इससे आपको बहुत सारे क्वेश्चन है वो एग्जाम में मिलेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार अगर आप इन किताबों से पढ़ते हैं तो मैं पहले ही बोल रहा हूँ साठ से सत्तर दिन के अंदर जो आर हमारे बोर्ड की किताबें हैं, जो बोर्ड की किताबें हैं, इनसे साठ से सत्तर दिन के अंदर एक बार आप इन सभी किताबों का क्या कर सकते हो, रिवीजन कर सकते हो। साठ से सत्तर दिन में अगर आपने रिवीजन जो सिलेबस है उसको कवर कर लिया तो आपके पास रिवीजन के लिए समय बच जाएगा दोस्तों। अब रिवीजन है दोस्तों वो कैसे करें, तो दोस्तों आप जब पढ़ रहे हो तो टॉपिक के नोट्स बनाते जाइए। हर टॉपिक है उसके क्या बनाइए, अपने नोट्स बनाइए। अपने नोट्स बना लेंगे तो जब रिवीजन करेंगे तो दोस्तों आप दो दिन या तीन दिन के अंदर एक विषय है उसका संपूर्ण रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि नोट्स है वो पूरी बुक जितना क्या है लंबा नहीं रहेगा, वो छोटे और शॉर्ट आप नोट्स बनाएंगे तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, बीस दिनों के अंदर पूर्ण सिलेबस का क्या कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। तो एक बार फिर आप सभी को बता दूं कि चाहे आप लेवल फर्स्ट से हो चाहे लेवल सेकंड से हो, सबसे बेस्ट आपके बोर्ड की बुक रहेगी। बोर्ड की बुक है वो पढ़िए दोस्तों, बोर्ड की किताबों से ही संपूर्ण सिलेबस है जो रीट के अंदर आता है दोस्तों। आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा, ये जानकारी कैसी लगी, कमेंट जरूर कर दें और साथ में वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों इसी प्रकार के अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं रीट से रिलेटेड या रीट की कोई भी जानकारी आपके सामने रखना चाहते हो कि आपके दिक्कत आ रही है तो आप उसकी जानकारी जानना जानना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, हर प्रकार की जानकारी आपको इस पर मिल जाएगी दोस्तों। आप सभी को धन्यवाद। तैयारी में लगे रहे, पच्चीस अप्रैल मिशन पच्चीस लेकर चले दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।